सो, dosto mai aaj ke is video में आपको मैं बताने वाला हूं कि अगर आप फ्लिपकार्ट पे कोई भी मोबाइल जो है किस्त पे ख़रीदना चाहते हैं बट आपके पास जो है क्रेडिट कार्ड नहीं है, एटीएम कार्ड नहीं है, तो आपको जो है चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है मात्र आधार कार्ड से जो है फ्लिपकार्ट पे कोई भी मोबाइल जो है किस्त पे ख़रीद सकते हैं। तो आप कैसे ख़रीदेंगे मैं आपको इस वीडियो में पूरी डिटेल में बताने वाला हूं। तो इसके लिए जो है आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए जो है आपको सबसे पहले फ्लिपकार्ट ऐप जो है ओपन कर लेना है और उसके बाद जो है आपको सर्च करना है जो मोबाइल जो है आप किस्त पे ख़रीदना चाहते हैं वो मोबाइल आपको यहाँ पे सर्च करना है। तो जैसे कि यहाँ पे हम रेनो सिक्स जो है यहाँ पे ख़रीदना चाहते हैं तो यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं रेनो सिक्स, यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे आ जाएगा, जो भी मोबाइल आप सर्च करेंगे आपको यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे जैसे कि हम ये मोबाइल को जो है किस्त पे ख़रीदना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद आपको बाय नो का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे जो है स्किप का ऑप्शन मिल जाएगा, स्किप एंड कंटिन्यू का, इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको फिर से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे आपको जो है यहाँ पे पेमेंट मोड आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे पेमेंट मोड सेलेक्ट करना है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है आधार कार्ड का कोई भी सिस्टम नहीं है और यहाँ पे देख सकते हैं E M I easy instalment लिखा हुआ है। तो आपको जो है कैसे आधार कार्ड से ख़रीदना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को जो है आप लोग एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि जो है यहाँ पे बहुत ही सिंपल स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे जो है आपको आधार कार्ड से जो है फ्लिपकार्ट पे कोई भी मोबाइल जो है किस्त पे ख़रीदना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आप E M I easy instalment इस पर क्लिक करेंगी और यहाँ पे जो है कंटिन्यू का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगी तो आपको जो है यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी क्रेडिट कार्ड है यहाँ पे शो कर रहा है, जितने भी बैंक का क्रेडिट कार्ड है यहाँ पे जो है शो कर रहा है। तो आपको जो है आधार कार्ड से जो है मोबाइल खरीदना है फ्लिपकार्ट पे, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, चलिए हम यहाँ पे बैक चले आते हैं। आपको जो है डायरेक्ट पूरे जो है यहाँ पे बैक चले आना है। जैसे कि चलिए यहाँ पे हम बैक चले आते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको क्रेडिट का, यहाँ पे देख सकते हैं, इस पे जो है आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्रेडिट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टैंड क्रेडिट अप टू सत्तर हज़ार रुपया का जो है यहाँ पे लिमिट मिलता है आधार कार्ड से। तो आपको क्या करना है, आपको जो है यहाँ पे एक्टिवेट now का ऑप्शन मिल जाता है, इस पे जो है आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे जो है एक्टिवेट now पे क्लिक कर देंगे उसके बाद जो है आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो है यहाँ पे पैन नंबर डालना पड़ेगा, देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, इसके लिए जो है आपको पैन कार्ड होना चाहिए, तभी जो है आप आधार कार्ड से जो है फ्लिपकार्ट पे कोई भी मोबाइल किस्त पे खरीद सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे पैन नंबर डाल देना है। तो चलिए हम यहाँ पे पैन नंबर डाल देते हैं और इसके बाद जो है आपको एक्टिवेट now पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम पैन नंबर डाल देते हैं।
उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो है आधार नंबर का ऑप्शन मिल चुका है। तो आपको यहाँ पे आधार नंबर डालना है। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, लेकिन इसके लिए जो है आपको आपके आधार कार्ड में जो है मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, ये तभी जो है इस सिस्टम का आप फ़ायदा ले सकते हैं। तो जैसे कि चलिए यहाँ पे हम आधार नंबर डाल देते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हम आधार नंबर डाल चुके हैं। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे जो है वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो है मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। जो भी मोबाइल नंबर जो है आधार कार्ड से लिंक है उस पर जो है ओटीपी जाएगा, तो आपको ओटीपी दे करके यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जब आपका जो है यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन हो जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ वेरिफिकेशन सक्सेसफुल, और यहाँ पे जो है आपके आधार कार्ड में जो भी डिटेल रहेगा आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। तो आपको जो है यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे एग्री एंड सबमिट पे जो है आपको क्लिक कर देना है। हम यहाँ पे जो है एग्री एंड सबमिट पे नहीं क्लिक करेंगे क्योंकि जो है यहाँ पे मुझे ज़रूरत नहीं है फ्लिपकार्ट पे लेटर का। तो अगर आप किस पे ख़रीदना चाहते हैं आधार कार्ड से, तो आपको जो है यहाँ पे एग्री एंड सबमिट पे जो है आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपका फ्लिपकार्ट पे लेटर जो है एक्टिवेट हो जाएगा और आपको जो है लिमिट मिल जाएगा। जब आपका जो है लिमिट मिल जाएगा उसके बाद जो है आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद जो है आपको यहाँ पे जो भी मोबाइल किस्त पे आपको ख़रीदना है फिर से जो है आपको यहाँ पे सर्च करना है। तो चलिए हम यहाँ पे रेनो सिक्स खरीदना चाहते हैं किस्त पे, तो यहाँ पे आपको सर्च करना है। इसके बाद जो है आपको फिर से यहीं पे क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे बाय नो पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे स्किप एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे जो है आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे जो है आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे मिलेगा पेमेंट मोड। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, जब आपका जो है फ्लिपकार्ट पे लेटर जो है एक्टिवेट हो जाएगा आधार कार्ड से और आपको जो है लिमिट मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे जो है पेमेंट ऑप्शन में जो है आपको यहाँ पे सबसे ऊपर पे जो है फ्लिपकार्ट पे लेटर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है फ्लिपकार्ट पे लेटर का जो है ऑप्शन नहीं शो कर रहा है। तो इसलिए शो नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पे जो है हम फ्लिपकार्ट पे लेटर को जो है एक्टिवेट नहीं किए हैं, क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं था किस पे मोबाइल ख़रीदना, तो मैं यहाँ पे जो है फ्लिपकार्ट पे लेटर को जो है एक्टिवेट नहीं किए हैं। अगर आपको ज़रूरत है तो एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे पेमेंट वाले ऑप्शन में जो है आपको फ्लिपकार्ट पे लेटर का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद जो है आप फ्लिपकार्ट पे लेटर को सेलेक्ट करके उसके बाद जो है आपको ओटीपी देना पड़ेगा। ओटीपी देने के बाद जो है आपका मोबाइल बुक हो जाएगा। जो भी मोबाइल आप किस पे लेना चाहते हैं आपका बुक हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आधार कार्ड से जो है फ्लिपकार्ट पे कोई भी मोबाइल जो है किस्त पे खरीद सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।